टेक्नोलोजी इस बेस्ट वन इट बिंग्स पीपल तुगेदर आज की इस वीडियो में एवलुशन और वार्लेस टेक्नोलोजी के उपर हम बात करेंगे गाइज अबको पता होगा हमारे काफी सारे नेटवर्क्स हैं 1G, 2G, 3G, 4G और अभी लेटेस 5G भी आने ही वाला है यह जितने भी नेटवर्क्स है हमारे यह सब वार्लेस नेटवर्क्स है 1980s में हमारा सबसे पहले नेटवर्क 1G आया था आप सोच रहे होंगे कि यह जी का क्या मतलब है यहां पर जी मतलब generations तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे 1G नेटवर्क के उपर 1G नेटवर्क जो था हमारा एनलोग सिगनल्स के उपर बेस था इस नेटवर्क के थ्रू हम सिर्फ कॉलिंग कर सकते थे मतलब SMS सर्विस उस टाइम अवेलिबल नहीं थी और moreover अगर आपको कॉल करना था आप within country ही कर सकते थे आप कह सकते हैं कि मतलब इसका penetration जो लेवल था वो काफी कम था दूर दूर तक आप कॉलिंग नहीं कर सकते थे स्पीड, स्पीड के अगर बात करें इसकी स्पीड लगबग 2.4 की भी पीस में थी और अगर आज की स्पीड के साथ अगर हम इसको compare करें वो काफी कम है कॉल करते टाइम काफी disturbance भी आती थी ये काफी drawbacks रह गए थे इसमें तो certain areas में ये weak रह गया था इसको overcome करने के लिए हमारा आया 2G network 10 साल पाद 1990s में हमारा 2G network आया और हमारा ये network GSM-based है Global System for Mobile Communication ये जो signals यूज करता है ये digital signals यूज करता है और इसकी speed अगर हम डिसकस करें तो वो 64 KPPs में है जो की काफी ज्यादा है as compared to 1G इसमें plus point क्या था वो ये था कि calling की साथ साथ आप messages गर भी भेज सकते थे एक दूसरे को मतलब SMS service उस time available हो चुकी थी picture messages हो या MMS हो आप बेज सकते थे लेकिन इसके भी काफी drawbacks रह गए थे जैसे कि मैंने आपको बताया था कि digital signals यूज करता है तो कहीं पे भी अगर particular area में अगर आपका network weak है तो वहाँ पे आपको दिक्कत आती थी धीरे धीरे जैसे technology vast होती गई हमारा 2.5G आया 2.75G आया जहाँ पे हमारा जो data rate था वो 144 kbps तक पहुँच गया था अब calling के साथ साथ हम streaming भी कर सकते थे live streaming भी कर सकते थे कोई video download करनी हो वो भी कर सकते थे और मालो अगर आपने कोई MP3 song download करना है तीन मिनिट का तो वो 6-9 मिनिट में हो जाता था download तो आप कह सकते हैं कि काफी असान हो गया था blog के लिए interact करना अपस में और internet को use करना काफी असान हो गया था लेकिन ये भी sufficient नहीं था तो जैसे जैसे टेकनोलोजी वास्ट होती गई 2000 में जाके हमारा एक नया network आया 3G network इस 3G network की जो speed थी वो 2000 की वीपीस थी बहुत ज्यादा speed थी है अब इसमें streaming के साथ साथ लोग काफी कुछ कर सकते थे अब लोग normal phone नहीं यूज़ कर रहे थे बलकि smartphone यूज़ कर रहे थे इस network की through communication तो fast हुआ ही था network की speed भी काफी बढ़ गए थी मतलब बड़ी-बड़ी emails अगर आपको भेजनी हो या फिर receive करनी वो सब असान हो चुका था high speed web more security TV streaming, mobile TV, phone calls ये सब कुछ ये सब services मिलनी स्टार्ट हो गए थी अब वो 3-3 minute की MP3 song थे, वो 2-2 minute में download हो जाते थे, जबकि 2G में आपको 10-10 minute लगते थे तो काफी improvement आई थी network में, तो काईज अब तक हमने बात की 1G, 2G, 3G networks के बारे में, अब हम बात करेंगे 4G network anytime, anywhere network इसे कुछ लोग magic या फिर mobile broadband भी बोलना start कर दिया था लोगोंने क्यों, क्योंकि जो इसकी speed थी वो 100 Mbps से लेके 1 Gbps की थी मतलब 4G network ने एक standard set कर दिया था कि अगर आप माल लो train में travel कर रहे हैं, तो आपको 100 Mbps की speed मिलेगी ही मिलेगी और अगर आप stationary है 1 Gbps की मतलब आप लोग higher data rate के साथ साथ काफी multimedia services भी enjoy कर रहे थे लेकिन जैसे कि हमें पता है, हर चीज़ के drawbacks होते है इस 4G network के भी काफी drawbacks थे, जैसे कि इसके जो equipments use हो रहे थे इस network को बनाने में वो काफी costly थे और इसके जो battery usage थी वो भी काफी बढ़ रही थी और इसको implement करना भी काफी मुश्किल हो रहा था तो recently 2010 में 5G network आया जिसमें माना जाता है कि it is with almost no limitations इसमें internet की speed भी काफी अच्छी है और जो videos हैं लोग HD quality में देख सकते हैं इसमें काफी कुछ असान हो गया है larger phone memory dialing speed clarity in audio and video काफी कुछ sport करने लग गया है ये network हमारा काफी efficient है और काफी attractive भी माना जाता है so guys that was all about networks technology तो आती रहेगी और जाती रहेगी it's not less than a magic तो अगर आपको ये video पसंद आई तो please like करिए share करिए और subscribe करना ना भुलिए अच्जेदा झायल झायल झायल